Hi everyone, welcome back to smart study channel. कैसे चल रही है आपकी प्रेपरेशन? तो होप सो सब अच्छे से आप प्रिपेयर कर रहे होंगे, एग्ज़ाम्स अभी आपके आने वाले हैं। तो इसमें आज के लेक्चर में हम MHI-03 जो आपका सेकेंड ईयर का कोर्स है हिस्टोरियोग्राफी का, ठीक है, उसके एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक की बात करेंगे। इससे पहले जो videos आ गई हैं उसमें हमने इंडिया की अगर हम पर्टिकुलरली बात करें, we have covered history writing of ancient period, right? Ancient period में किस तरह से हिस्ट्री राइटिंग होती थी वो हमने कवर की है, ठीक है। Now we will talk about medieval times, ठीक है। मिडीवल इंडिया की अगर बात करें उस टाइम किस तरह से हिस्टोरियोग्राफी हुई, ठीक है, किस तरह से जो है हिस्ट्री राइटिंग हुई, that will discuss today, okay. तो इसको जो ये Medieval Historiography की अगर बात है, ठीक है, इसको बेसिकली हम टू सेक्शंस में डिवाइड करते हैं, ठीक है। एक Delhi Sultanate, ठीक है, एंड then second Mughals, ठीक है। क्योंकि अगर आप मिडीवल इंडिया की बात करेंगे, मिडीवल इंडिया में एक Delhi Sultanate मेजर पावर हुई पहले, उसके बाद मुगल्स आए, तो हिस्ट्री राइटिंग भी हम उस तरह से कवर करेंगे, ठीक है। और आपको एग्ज़ाम में भी जो है सेपरेटली पूछा जाएगा, ठीक है। आपको क्वेश्चन जो है मुगल्स पे भी आ सकता है, आपको Delhi Sultanate पे भी आ सकता है, आपको वहाँ पे मेंशन होगा कि किसके बारे में आपको लिखना है, ठीक है। तो फर्स्ट अभी जो हम टॉपिक डिस्कस करेंगे that is about Delhi Sultanate, ठीक है। पहले Delhi Sultanate आया तो हिस्टोरियोग्राफी भी हम Delhi Sultanate की पहले डिस्कस करेंगे, वही सीक्वेंस फॉलो करेंगे, ठीक है। तो ये टॉपिक देखिए, ये थोड़ा सा वैसे इजी टॉपिक है, ठीक है, इसमें कुछ ऐसा ज़्यादा दिमाग वाली बातें नहीं है, बट इसमें क्या है कि आपको कुछ मेम जो नेम्स हैं, ठीक है, बुक्स कौन-कौन सी मेजर हुई हैं, ठीक है, किस किस ने जो है, अ, मतलब कौन-कौन से ऑथर्स हैं, तो थोड़े से ये नेम्स इस तरह से हैं क्योंकि ये पर्शियन टेक्स्ट रहे हैं बेसिकली, जो हिस्टोरियोग्राफी रही है मिडीवल टाइम की, ठीक है, during Delhi Sultanate period that was in Persian language mostly, ठीक है। तो आपको थोड़े नेम्स जो हैं डिफ़िकल्ट लग सकते हैं, बट एक बार अगर आपने नेम्स मेमोराइज कर लिए, ठीक है, उसके बाद आपको लिखना इजी रहेगा, ठीक है। तो काफ़ी मतलब, अ, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है, बस आपको रट्टा थोड़ा लगाना पड़ेगा, यहाँ पे रोट लर्निंग है, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि आप एक चार्ट फॉर्म कर लीजिए, आई एडवाइस यू, ठीक है। आप चार्ट फॉर्म करिए, उसमें जो है ऐसे बुक्स वगैरह को मैं अभी एक आपको एग्जांपल भी दिखा दूंगी किस तरह से आप कर सकते हैं, ठीक है। उसमें आप बुक्स वगैरह मेंशन कीजिए, उसको बार-बार आप रिवाइज कीजिए, तो आपको ये मेमोराइज हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए अभी स्टार्ट करते हैं इसको। Indo Persian historiography during Sultanate period, ये आपको 20 मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम्स में, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर हम मिडीवल टाइम्स की बात करते हैं, हिस्ट्री राइटिंग की बात करते हैं, तो ये किस तरह से हिस्ट्री राइटिंग यहाँ पे स्टार्ट हुई पहले वो देखना पड़ेगा मिडीवल टाइम्स में।
अब मिडीवल टाइम्स में हमें पता है कि हमारी जो मिडीवल हिस्ट्री रही है उसमें Delhi Sultnate पहले मेजर पावर रही, राइट। फाउंडेशन हुआ Delhi Sultnate का बाय कुतुबुद्दीन ऐबक। तो ये सारे जो थे कहीं ना कहीं ये इन्वेडर्स थे, इंडिया में इन्वेजन करने आए, मोहम्मद गोरी, गजनी, राइट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो है एक मतलब ये जो बेसिकली टर्किश रूलर्स थे, ठीक है, तो ये सब यहाँ पे आए। उसके बाद ये है, ये जो इन्वेजन्स हुई, ठीक है, इन्वेडर्स यहाँ पे आए, इन यही जो है कल्चर लेके आए हिस्ट्री राइटिंग का। तो जो मिडीवल हमारी हिस्टोरियोग्राफी है, मिडीवल हमारी हिस्ट्री राइटिंग होती है, तो वो हम बोलते हैं कि that was introduced with Ghorian conquest, ठीक है। मोहम्मद गोरी ने यहाँ पे कॉन्क्वेस्ट किया, ठीक है, इंडिया को कॉन्कर करा उन्होंने, ठीक है। उसके बाद ये लोग जो है हम देखते हैं कि अगर आर्ट एंड आर्किटेक्चर की बात करें, पर्शियन आर्ट एंड आर्किटेक्चर आया जो ये इन्वेजन्स हुई, राइट, ठीक है। सिमिलरली हिस्ट्री राइटिंग का ट्रेडिशन आया यहाँ पे। तो ये सारी जो है एक हम पॉजिटिव वे में देखते हैं कि ये जो इन्वेजन्स हुई उनका कुछ इम्पॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन भी रहा हमारी, अगर हम इंडियन कल्चर की बात करते हैं, ठीक है, तो उसमें एक हमारा जो इम्पॉर्टेंट, अ, ट्रेडिशन रहा that is of history writing, ठीक है। तो यहाँ पे इनके आने के बाद बहुत सारे टेक्स्ट जो हैं पर्शियन लैंग्वेज में लिखे गए। उससे पहले अदरवाइज़ यहाँ पे जो हम अर्ली, अगर हम अर्ली एंशिएंट पीरियड की बात करें तब पर्शियन लैंग्वेज में टेक्स्ट थोड़ा लिखे जाते थे, ठीक है। ये किसके साथ स्टार्ट हुआ? With the Ghorian conquest, with the foundation of Delhi Sultanate. उसके बाद यहाँ पे जो है पर्शियन में टेक्स्ट लिखे गए। कुछ जो राइटर्स थे दे वर द ऑफिशियल, uh, पोइट्स, ठीक है, कोर्ट पोइट्स वगैरह होते थे, उन्होंने लिखे। कुछ जो हैं थोड़े बहुत इंडिविजुअल राइटर्स भी थे, ठीक है, बट मोस्टली जो यहाँ पे मिडीवल टाइम्स पे टेक्स्ट लिखे गए that were in Persian language, ठीक है, पर्शियन लैंग्वेज में लिखे गए, ठीक है। और अब हम वो, अ, जो है, अ, Delhi Sultnate का पीरियड जो है उसको भी अभी हम फर्दर डिवाइड करके देखेंगे कि कौन से पीरियड, जो कौन से वर्क्स थे किस पीरियड में वो इम्पोर्टेंट थे, ठीक है। तो कमिंग टू स्टार्टिंग, ठीक है, जब हमारा Delhi Sultnate का स्टार्ट हुआ, एक बार मैं आपको पहले चार्ट दिखा देती हूँ, आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा किस तरह से हम करेंगे। तो देखिए, पहले जब Delhi Sultnate का फाउंडेशन हुआ, कुतुबुद्दीन ऐबक जो है उन्होंने फाउंड किया, राइट, Delhi Sultnate, ठीक है। तो उस टाइम पे या उससे पहले की जो हिस्ट्री है, ठीक है, हम उसको बात करते हैं पाइनियर्स में, जिन्होंने बेसिकली ये हिस्ट्री राइटिंग, Medieval Historiography जो है उसका ट्रेडिशन स्टार्ट किया, ठीक है। तो वो हम पाइनियर्स में पढ़ेंगे, ओके। पाइनियर्स में हम दो जो है मेजर वर्क्स कवर करेंगे, will cover two major works. First is शजरा ई अंसब, ठीक है, शजरा ई अंसब वेरी इंपॉर्टेंट, यही जो है मेन इंपॉर्टेंट वर्क है हिस्ट्री राइटिंग का, मिडीवल हिस्ट्री राइटिंग का, जिससे हमारा ये पूरा ट्रेडिशन स्टार्ट हुआ, ठीक है। तो ये आपको ज़रूर मेंशन करना है। Then second is Tabaqat Nasiri by Minhaj Siraj, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अभी हम डिटेल कर, डिटेल में इसको डिस्कस करेंगे दोनों वर्क्स को, ठीक है। तो ये आपका जो है स्टार्टिंग के वर्क्स हो गए पाइनियर्स। देन सेकंड आते हैं फोर्टीन सेंचुरी के वर्क्स। अभी जैसे आप अगर Delhi Sultanate की बात करते हैं, स्लेव डायनेस्टी हुई, Khalji dynasty, Tughlaq dynasty, right, ठीक है। जिस तरह से डायनेस्टीज चलती रही वैसे ही हमने हिस्ट्री राइटिंग को डिवाइड कर दिया पीरियड्स में, ठीक है। तो पहले स्टार्टिंग हुई थर्टीन सेंचुरी में हमने पाइनियर्स की बात की, फोर्टीन सेंचुरी में जैसे हमने बात की फुतू उस सलातीन ऑफ इसामी, ये आपका इंपॉर्टेंट वर्क है, और बर्नीस तारीख फ़िरोज़ शाही, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये भी हम जो है डिटेल में कवर करेंगे, ठीक है। उसके बाद हमने फोर्टीन सेंचुरी को भी फर्दर दो में डिवाइड कर दिया, fourteen century, late fourteen century, ठीक है, क्योंकि ये जो है तुगलक्स के टाइम का भी आ गया लेट फोर्टीन सेंचुरी में। तो इसमें इंपॉर्टेंट हो जाते हैं सीरत फ़िरोज़ शाही, शम्स सिराज, अफीफ, तारीख फ़िरोज़ शाही, ठीक है। तो ये दोनों जो है इंपॉर्टेंट हैं। फिर फिफ्टीन सेंचुरी का आता है शिहाब हकीम, मासीर महमूद शाह एंड तारीख महमूद शाह, ठीक है। तो ये अभी आप नाम सुन के घबराना नहीं है, आपको मेमोराइज हो जाएंगे, ठीक है। दो चार बार आप पढ़ोगे तो याद हो जाएंगे आराम से, ठीक है। अभी आपने क्या चीज़ करनी है पहले आप वो देखिए। इस तरह से आपको चार्ट बना लेना है एक, ठीक है, प्लेन शीट पे। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, ये तो एक आपको ओवरऑल चार्ट हो गया, ठीक है, जिससे आपको नेम्स मेमोराइज करने हैं कि हाँ कौन से पीरियड का कौन सा जो है आपका वर्क इंपॉर्टेंट है, राइट, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, आप अलग-अलग से, जैसे आपने पाइनियर्स लिया, पाइनियर्स में ये दोनों वर्क्स लिए और चार्ट की फॉर्म में ही जो अभी हम डिटेल्स डिस्कस करेंगे, ठीक है, तो आपको यहाँ पे थोड़ा-थोड़ा पॉइंट के फॉर्म में ऐड कर लेना है, ठीक है। तो उस तरह से आप इनके फ्लो चार्ट्स बनाएंगे और उनको बार-बार रिवाइज करेंगे, ठीक है, दो तीन बार रिवाइज करेंगे, आपको माइंड में सेट हो जाएगा, ओके। तो चलिए अभी हम स्टार्ट करते हैं इसको डिटेल में कवर करना। तो कमिंग टू पाइनियर्स, ठीक है, जो स्टार्टिंग में इंपॉर्टेंट वर्क्स रहे हैं वो जल्दी से कवर करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट इंपॉर्टेंट वर्क जैसे अभी हमने देखा, that is Shajara e Ansab, very important, and it was written by Fakir Mudabir, ठीक है, फ़ाकिर मुदाबिर जिनका ओरिजिनल जो नेम था मोहम्मद बिन मंसूर, ठीक है, इन्होंने ये शजरा ई अंसब लिखा। और अब देखिए ये स्टार्टिंग का वर्क है, ठीक है, स्टार्टिंग के वर्क में क्या होगा, थोड़ा सा आपको जो है कनेक्ट करते रहना है, ठीक है, मिडीवल हिस्ट्री में जाइए, थोड़ा थोड़ा वहाँ से कनेक्ट कीजिए, ठीक है। तो ये स्टार्टिंग का वर्क है, इसमें इन्होंने क्या किया, पहले इन्होंने जो है इस्लाम की बात की, ठीक है, इस्लाम प्रॉफिट मोहम्मद से लेके उसके बाद उनके जो एंसेस्टर्स थे, मतलब सॉरी उनके जो आगे सक्सेसर्स हुए, ठीक है। फिर उसके बाद मोहम्मद गौरी, ठीक है, मोहम्मद गौरी के जो एंसेस्टर्स थे, क्योंकि अभी ये स्टार्टिंग के टाइम पीरियड की बात चल रही है, राइट। तो यहाँ पे Mohammad Ghori was important character, तो उनके एंसेस्टर्स की यहाँ पे बात हुई। देन उसके बाद कौन इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे, कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसने Delhi Sultnate फाउंड किया, राइट, ठीक है। तो दिल्ली, तो कुतुबुद्दीन ऐबक की बात हुई, उनके बारे में जो है उन्होंने किस तरह से मिलिट्री एक्सपीडिशन की वो बात हुई, ठीक है। तो जो ये शजरा ई अंसब है, शजरा ई अंसब वॉज वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि इसको फर्स्ट हिस्ट्री कंसीडर किया जाता है ऑफ द गोरियन कॉन्क्वेस्ट। ये जो मोहम्मद गोरी ने कॉन्कर किया इंडिया को, राइट, उसके बाद Delhi Sultnate फाउंडेशन हुआ, ये सारे जो इवेंट्स थे इसकी जो फर्स्ट हिस्ट्री है that is शजरा ई अंसब, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। और बहुत अच्छे से एक हिस्टोरिकल सेंस के साथ इसमें मोहम्मद बिन मंसूर ने जो है डिटेल्स डिस्क्राइब की हैं। उन्होंने कुतुबुद्दीन ऐबक, ऐबक जो थे उनके मिलिट्री एक्सपीडिशंस के बारे में बताया, ठीक है। फिर उसके बाद उन्होंने कुछ जो मेजर्स ली, लैंड ग्रांट्स वगैरह रिन्यू करे, ठीक है, उनकी बात करी गई यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने जो है इवन रिचुअल्स वगैरह भी डिस्क्राइब किए, जैसे जिस तरह से होता था कि जब सुल्तान किंग बनता है तो पब्लिक जो है लोगों को किस तरह से उनको जो है उनके रूल को एक्सेप्ट करना होता है, कौन से रिचुअल्स होते हैं, ठीक है, वो भी यहाँ पे डिस्क्राइब किए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक रही, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क रहा, because ये फर्स्ट जो है हिस्ट्री, एक तो फर्स्ट हिस्ट्री हुई गौरियन कॉन्क्वेस्ट की एंड Delhi Sultnate की, राइट। और इसमें ऐसा नहीं है कि कुछ भी लिख दिया, ऐसा नहीं है, प्रॉपर यहाँ पे कुछ कुछ हिस्टोरिकल सोर्सेज को जो है रेफर किया गया, हिस्टोरिकल मटेरियल को, ठीक है। काफ़ी जो है अच्छे से मोहम्मद बिन मंसूर जो थे उन्होंने एक हिस्टोरिकल सेंस के साथ पूरे जो भी इवेंट्स वगैरह थे उनको प्रेजेंट किया यहाँ पे, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक हो जाती है and due to its importance ये 1927 में इसको इंग्लिश में भी पब्लिश किया गया बाय ई डेनिसन रोस, ठीक है। और इसको टाइटल दिया गया तारीख़ फ़खरुद्दीन बाय मुबारक शाह, ठीक है, तारू के सॉरी तारीख़ फ़खरुद्दीन बाय मुबारक शाह, ठीक है। तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है। आपको अभी क्या करना है, आप जब फ्लो चार्ट बनाएंगे, ठीक है, आप शजरा ई अंसब लिख के उसके बाद ये जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि इसमें क्या क्या चीज़ है, फर्स्ट हिस्ट्री है, ठीक है, उसके बाद इसको रीटाइटल किया गया, क्या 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 बताया, ये आप पॉइंट फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। एंड इवन ये फ्लो चार्ट जो है आप अपने एग्जाम में भी बना सकते हैं, ओके। देन सेकंड यहाँ पे इंपॉर्टेंट वर्क है तबकत नासिरी, वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी, बाय मिन्हाज सिराज, ठीक है। अब ये देखिए ये क्यों इंपॉर्टेंट है, इसमें अभी हम डिस्कस करते हैं। हिस्ट्री के सेंस से अगर हम देखें, हिस्ट्री राइटिंग जिस तरह से करनी चाहिए, ठीक है, उसका हमें एक यहाँ पे आप बोलेंगे एक हमें ग्लिम्स मिलती है, हमें एक झलक मिलती है, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पहली बात तो ये जो वर्क है तबकत नासिरी, ठीक है, इसको जो है जो मिन्हाज थे उन्होंने आ, मतलब सुल्तान नसरुद्दीन महमूद जो थे उनके टाइम पीरियड पे लिखा, ठीक है। और उससे पहले जो जो डेवलपमेंट्स हुई इस्लाम को लेके, ठीक है, और like different rulers, not just Indian, ठीक है, जो तो इंडियन रूलर्स हुए Delhi Sultanate के वो तो यहाँ पे उन्होंने कवर किए, ठीक है। साथ ही साथ उन्होंने जो है यहाँ पे एशिया, पर्शिया, ठीक है, उधर जो जो रूलिंग डायनेस्टीज थी उनको भी कवर किया, ठीक है। मंगोल्स की बात की, चंगेज़ खान की बात की, ठीक है। तो इसमें जो है उन्होंने एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ की, उन्होंने यहाँ पे अलग-अलग सेक्शंस में बुक को डिवाइड किया, ठीक है। वो जो सेक्शंस है, सेक्शंस को ही हम बोलते हैं तबकत, ठीक है, तो तबका बोलते हैं सेक्शंस को। तो इसको, इससे बात बनती है कि जो मिन्हाज सिराज थे उन्होंने तबकत सिस्टम यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया। तबकत सिस्टम मीन्स कि आप जब कुछ ऐसा वर्क लिख रहे हैं उसको आप सेक्शंस में डिवाइड कर रहे हैं, तबकों में डिस्क्राइब कर रहे हैं, क्योंकि फिर क्या है रीडर्स के लिए भी ईजी हो जाता है, राइट, ठीक है। अगर आप सब मिक्स मैच कर देंगे, कभी किसी का लिख रहे हैं कभी किसी का लिख रहे हैं, तो वो थोड़ा गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। आप प्रॉपर सेक्शंस में डिवाइड करके लिख रहे हैं तो ईजी हो जाता है for the readers, and that is कि हाँ ये जो हिस्टोरियंस, हिस्टोरियंस लिखते हैं, ठीक है, तो ये एक अच्छी बात है, एक अच्छी प्रैक्टिस है। हिस्टोरियंस जो फॉलो करते हैं वो अपने वर्क को इस तरह से डिवाइड करते हैं सेक्शंस में। तो ये पूरा जो तबकत सिस्टम है it was introduced by Minhaj Siraj, ठीक है, तभी नाम पड़ा तबकत नासिरी, ओके। तो अब इन्होंने क्या करा, इन्होंने जितनी भी रूलिंग डायनेस्टीज डिस्क्राइब की, ठीक है, पर्शिया की, उसके बाद आप बोलेंगे सेंट्रल एशिया की, इंडिया की, इनको अलग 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 सेक्शंस, अलग अलग तबका में डिस्क्राइब करा, ठीक है। और यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ और इन्होंने फॉलो की। देखिए अब जब हम हिस्टोरियंस की बात करें, हम हिस्ट्री राइटिंग की बात करें, तो हमेशा एक बात बोली जाती है कि जब भी जो ट्रू हिस्टोरियन है, जब भी वो कुछ लिखता है ना, वो ऐसा नहीं कि बस मतलब जो एक बायस पिक्चर लिख रहा है या एक चीज़ की तारीफ़ ही करी जा रहा है, ठीक है, इस तरह से नहीं होता। ट्रू हिस्टोरियन जो है वो हमेशा ट्राई करता है टू बी नॉन बायस्ड, जो एक्चुअल में चीज़ें हैं उसको बताने की कोशिश करता है, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम सल्तनत की, Delhi Sultanate में जो भी वर्क्स वगैरह हुए, it was, it is said कि वहाँ पे मोस्टली जो कोर्ट पोएट्स होते थे, ठीक है, वो लिखते थे, राइट। और उनका एक ऐसा कहीं ना कहीं माइंडसेट होता था कि उनको सुल्तान की प्रेज करनी है, because उनको जो है पेट्रोनेज मिल रही थी बाय सुल्तान, राइट, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ऐसा होता था कि सुल्तान की प्रेज करनी है, उस चक्कर में वो सही बातें कई बार नहीं बत-, बताते थे, ठीक है। क-, वो कई बार कई सुल्तान का कुछ क्रिटिसिज्म होता था उसको नहीं लिखते थे, ठीक है। बट यहाँ पे as a true historian Minhaj Siraj जो थे उन्होंने एक नया सिस्टम यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया, ठीक है, कन्वेइंग इंटीमेशन का, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तभी इनका वर्क जो है बहुत इंपॉर्टेंट माना जाता है। इन्होंने एक यहाँ पे यूज़ किया सिस्टम ऑफ कन्वेइंग इंटीमेशन। इसमें ये क्या करते थे, ये जो है अगर इनको क्रिटिसाइज़ करना होता था रूलिंग किंग को, ठीक है, उसको क्रिटिसाइज़ भी कर देते थे, बट इस तरह से करते थे कि हाँ एक सटल वे में कि उसको भी मतलब पढ़ने वाले को बुरा भी नहीं लगे, ठीक है, बट हाँ सही बात भी बता देते थे। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे ये बताया गया कि इन्होंने जैसे इल्तुतमिश थे, ठीक है, इल्तुतमिश का कुछ जो है क्रिटिसिज्म करना था किसी बात पे, तो इन्होंने क्या करा, उसको डायरेक्टली क्रिटिसाइज नहीं किया, बट इन्होंने जो इल्तुतमिश के राइवल्स थे, उनके कोई दुश्मन वगैरह थे, उनकी क्वालिटीज़ को जो है हाईलाइट कर दिया, ठीक है, अच्छी उनकी क्वालिटीज़ को हाईलाइट कर दिया। तो उससे क्या हुआ, एक रीडर्स तक एक ट्रू पिक्चर भी पहुँच गई, उनको एक आइडिया भी लग गया कि हाँ कहीं ना कहीं इल्तुतमिश की ये चीज़ गड़बड़ थी, और इस ज़्यादा कुछ ऐसे सुल्तान की इमेज को भी डिस्ट्रॉय नहीं हुई, ठीक है। तो इस तरह से जो मिन्हाज सिराज हैं उन्होंने एज अ ट्रू हिस्टोरियन यहाँ पे वर्क किया, तभी ये जो इनका वर्क है, ठीक है, तबक़त नासिरी, ये काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। प्लस इसमें उन्होंने जो है ऑथेंटिक मटेरियल्स को जो है रेफ़र किया, ठीक है। इवन उन्होंने जब मंगोल्स की बात की, ठीक है, वहाँ पे जो मर्चेंट्स वगैरह थे जिनके ट्रेड लिंक्स थे विद द मंगोल्स, ठीक है, उनको भी जो है इन्होंने रेफ़र किया। तो मतलब इन्होंने पूरा ट्राई किया कि हाँ जो है अलग-अलग सोर्सेज से इंफॉर्मेशन को गैदर करके सही ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करने का, ठीक है। सो दैट्स वाई तबक़त नासिरी जो है that was that is considered as one of the important works of medieval period, okay, very important, okay, ठीक है। तो ये तबक़त नासिरी रहा, काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क है। यहाँ पे हमारे जो पाइनियर्स के दोनों वर्क्स थे ये हमने कर लिए। फर्स्ट इज शजराई अंसब, ठीक है, एंड देन तबक़त नासिरी। और आप ट्राई कीजिए इसी ऑर्डर में वहाँ पे आप एग्जाम में लिखना, ठीक है, क्योंकि ये आप देखेंगे ऑर्डर वाइज हम डिस्कस कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं कि पहले तबक़त नासिरी लिख दी फिर शजराई अंसब, नहीं, ठीक है। तो try to maintain this order, okay. तो अभी हम नेक्स्ट कवर करते हैं फोर्टीन सेंचुरी का, ठीक है। फोर्टीन सेंचुरी में दो वर्क्स मेनली इंपॉर्टेंट थे। फर्स्ट जो था दैट इज बर्नीज तारीख फिरोज शाही, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। बर्नी भी जो कहीं ना कहीं वो मिन्हाज सिराज की तरह था, ठीक है। जैसे मिन्हाज सिराज की हमने बात की, उन्होंने खाली ऐसा नहीं किया कि सुल्तान की तारीफ ही करते जा रहे हैं, गलत जो उनकी कोई नेगेटिव चीज़ें हैं उनको साइड पर रख लिया, राइट, ठीक है। सिमिलरली बर्नी जो थे, ठीक है, बर्नी का भी ये था कि उन्होंने भी समझा ये चीज़ कि हिस्टोरियन जो है एज अ हिस्टोरियन उनको, ठीक है, गुड वर्क्स तो प्रेजेंट करने हैं, बट उनको अगर कोई क्रिटिकल जो है बात है, ठीक है, कोई क्रिटिसिज्म है, उसको भी कोई अगर सुल्तान की पॉलिसीज़ के ड्रॉबैक्स हैं, कुछ कमियां हैं, उसको भी डिस्क्राइब करना है, ठीक है। तो इस चीज़ को उन्होंने अंडरस्टैंड किया and that was reflected in his works, okay. तो अब और एक बात और भी थी, जो बर्नी थे इनके रिलेशंस थे with the royal court, like इनकी जो एंसेस्टर्स वगैरह भी थे, इनके काफ़ी टाइम से जो है रॉयल कोर्ट के साथ uh, एक एसोसिएशन थी, रिलेशंस थे, ठीक है। तो एक ये अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझते थे कि मैं जो है अप, मेरी जो रूलिंग रूलिंग इलाइट है, ठीक है, तो उनको मैं जो है प्रॉपर इंफॉर्मेशन दूँ, ठीक है, प्रॉपर उनको किस, कुछ किसी बात पे मिसगाइड नहीं करूँ, ठीक है। तो इस तरह से इनके वर्क भी जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहे, ठीक है। और इनका जो इम्पोर्टेंट जो आ, मतलब वर्क रहा that is तारीख़ फ़िरोज़ शाही, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। और इसमें इन्होंने एक और इम्पॉर्टेंट बात की, पहले क्या होता था ज़्यादा इवेंट्स को बस डिस्क्राइब करते थे कि हाँ ये इवेंट हुआ, ये इवेंट हुआ, ये इवेंट हुआ, बट यहाँ भी इन्होंने कॉज एंड इफेक्ट जो है उसको भी मेंशन करने की कोशिश की, उसको एनालाइज करने की कोशिश की कि हाँ अगर कुछ इवेंट हो रहा है then what was its cause, ठीक है, उसका अगर कोई इवेंट हुआ, सुल्तान ने कोई पॉलिसी अडॉप्ट की है, उसका क्या इम्पेक्ट हुआ है, ठीक है। तो कॉज एंड इफेक्ट एनालिसिस जो है that is also very important in history writing. अगर आपको याद हो हमने कॉजेशन का चैप्टर एक अलग से डिस्कस किया था, तो उसमें वही था कि हम कॉज फाइंड आउट करना इवेंट का, राइट, ठीक है, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एंड यहाँ पे बर्नी ने वो चीज़ की, ठीक है, तो इनका वर्क भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था। एंड इवन ये जो है मिनहास जो थे, ठीक है, उनको भी ये काफ़ी रिस्पेक्ट पे करते थे। तो इनका आप देखेंगे कहीं ना कहीं एज अ हिस्टोरियन इनके कुछ सिमिलर जो है आपको व्यूज़ मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद देन यहाँ पे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वर्क आ जाता है इसामी का, ठीक है। इसामी का इंपॉर्टेंट वर्क है फुतू उस सलातीन, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस इन्होंने जो है मुस्लिम रूलर्स जो थे उनकी बात की इंडिया में, ठीक है, महमूद गजनी से लेके बहमनी सल्तनत का जो टाइम पीरियड था उसके बीच में, ठीक है। तो ये जो भी मुस्लिम रूलर्स इंडिया में हुए उनको डिस्क्राइब किया, जो इनके पहले के वर्क्स थे, ठीक है, उनको भी इन्होंने रेफर करा, ठीक है। तो इनका वर्क भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर उसके बाद इन्होंने जो है दौलताबाद की बात की कि जो दौलताबाद फाउंड किया था मोहम्मद बिन तुगलक ने, that was second most important city. फिर कुछ जो Delhi Sultnate के टाइम सोशियो इकोनॉमिक ग्रोथ हुई, ठीक है, उसके बारे में सॉरी अलाउद्दीन खिलजी के ने जो कुछ स्टेप्स लिए थे फॉर द इकोनॉमिक ग्रोथ, ठीक है, उसको भी इन्होंने मेंशन करा। तो इसामी का वर्क जो है फुतूह उस सलातीन, it is also considered one of the important works for Delhi Sultanate period, ठीक है। Delhi Sultnate का जो पीरियड है उसके लिए इनको भी इम्पोर्टेंट माना जाता है, ठीक है, क्योंकि इन्होंने ऐसा नहीं था कि सिर्फ किंग्स वगैरह की बात कर रहे थे, इन्होंने सोशियो इकोनॉमिक जो ग्रोथ थी, ठीक है, वो क्या उस टाइम पे कंडीशंस थी उस पर भी इन्होंने बात की थी, ठीक है। तो ये रहा। उसके बाद now will come to late fourteen century histories, ठीक है। यहाँ पे फोर्टीन सेंचुरी का हमने कवर कर लिया, अब हम लेट फोर्टीन सेंचुरी की बात करेंगे।
तो यहाँ पे भी आपको दो इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं, ठीक है। अगर आप देखिए IGNOU की बुक देखेंगे उसमें आपको और भी कुछ इंपॉर्टेंट वर्क्स मिल जाएंगे, बट मैंने यहाँ पे वो मेंशन किए जो आपके एग्जाम के लिए सफिशेंट है, ठीक है। अगर आपको इसके बिना भी कुछ ऐड ऑन करना है, आप बुक को आप जो है उसमें से ऐड ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें अब coming to late fourteen century histories, ठीक है, यहाँ पे पहले एक इंपॉर्टेंट हिस्ट्री है दैट इज़ सीरत फिरोज शाही, ठीक है। सीरत फिरोज शाही जो फिरोज शाह तुगलक थे उनके ऑफिशियल हिस्ट्री थी, ठीक है। उन्होंने जो, अ, कोर्ट पोइट्स वगैरह रखे थे उन्होंने ही लिखा था सीरत फिरोज शाही। इसमें जैसे सुल्तान के, सुल्तान ने जो भी पब्लिक वेलफेयर के लिए काम किया, ठीक है, मिलिट्री एक्सपीडिशंस थी फिरोज शाह तुगलक की, ठीक है, वो सारी यहाँ पे मेंशन हुई। सोशल जो सोशल इकोनॉमिक मैटर्स थे वो मेंशन किए, सूफीज़म की यहाँ पे बात हुई इस बुक में, ठीक है। कोई भी science and technology wise advancement हो रही थी वो सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस की बेसिकली, ठीक है। बेसिकली ये ऑफिशियल हिस्ट्री है तो जो भी कोर्ट में चीज़ें हो रही थी that was discussed here, okay. Then second यहाँ पे इंपॉर्टेंट वर्क आ जाता है शम्स सिराज अफीफ जो थे, ठीक है, उन्होंने एक इंपॉर्टेंट वर्क लिखा था। उस, उनके जो वर्क में, अ, था, ठीक है, उसमें उन्होंने गियासुद्दीन तुगलक से लेके फिरोज शाह तुगलक तक की बात की थी, ठीक है। और इन्होंने क्या किया, इन्होंने देखिए इन्होंने भी ट्राई किया कि हाँ सही पिक्चर प्रेजेंट करने की। फॉर एग्जांपल इन्होंने क्या किया, इन्होंने फिरोज शाह तुगलक जो थे, ठीक है, उनके अच्छे कामों की बात भी की, ठीक है। उन्होंने बोला कि हाँ दिल्ली को फिरोज शाह तुगलक जो है उसने सेव करके रखा from each and every calamity, कोई भी मतलब प्रॉब्लम्स आती थी तो फिरोज शाह तुगलक उसको सॉल्व करते थे। But on the other side उन्होंने ये भी बताया कि उस टाइम पे, ठीक है, करप्शन भी बहुत ज़्यादा हो गई थी यहाँ पे, ठीक है। तो एक टाइम आप देखेंगे एक साइड पे वो सोशियो इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी की भी बात करेंगे ड्यूरिंग फिरोज शाह तुगलक, बट दूसरी साइड जब वहाँ पे करप्शन वगैरह हुई तो उसकी भी बात करी। तो यही बात होती है हिस्टोरियन की। हिस्टोरियन ऐसा नहीं कि एक ही साइड बायस्ड होके चल जाएगा, नेगेटिव कर रहा है तो नेगेटिव ही करता जाएगा या पॉजिटिव है तो पॉजिटिव ही करता रहेगा, नहीं, ठीक है। हिस्टोरियन की क्या जॉब है, उनको रीडर्स को एक ट्रू पिक्चर प्रेजेंट करनी है इवेंट्स की जैसे उस टाइम हुए, ठीक है। तो यहाँ पे शम्स सिराज अफीफ जो थे उन्होंने वही करने का ट्राई किया, उन्होंने पॉजिटिव बात भी की, नेगेटिव बात भी की, ठीक है। तो प्रॉपर इंफॉर्मेशन यहाँ पे प्रोवाइड की, दैट्स वाई उनके वर्क को इम्पोर्टेंस दी गई एंड उनका वर्क जो था उसको, अ, जो है एक ने, अ, दोबारा से थोड़ा सा पब्लिश करके नेम दिया गया तारीख़ फिरोज शाही, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क है आपका लेट फोर्टीन सेंचुरी का, okay. Then fifteen century histories. अब देखिए फिफ्टीन सेंचुरी में अब कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, Delhi Sultanate ख़त्म हो रहा है, राइट। उसके बाद मुगल्स आएंगे और इस टाइम पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ हुई, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुई, that is development of regional kingdoms, very important. हम MHI-04 में भी पढ़ते हैं किंगडम ऑफ मालवा, ठीक है, अलग अलग जो है रीजनल किंगडम्स डेवलप होते हैं, राइट। तो यहाँ पे जो हिस्टोरियोग्राफीज इंपॉर्टेंट होती हैं, कुछ यहाँ पे रीजनल हिस्ट्रीज जो हैं वो भी क्रिएट हुई, ठीक है, जो रीजनल रूलर्स की जिन्होंने बात की। फॉर एग्जाम्पल शिहाब हकीम जो थे उन्हों उनका एक इंपॉर्टेंट वर्क था मासिर महमूद शाह, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसमें उन्होंने मालवा की हिस्ट्री की बात की है, ठीक है। तो जैसे जैसे रीजनल किंगडम्स डेवलप हुए तो रीजनल हिस्ट्रीज भी यहाँ पे डेवलप हुई हैं, ठीक है। उसके बाद और एक इंपॉर्टेंट वर्क आता है तारीख़ मोहम्मदी, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट वर्क है। इसमें इन्होंने बेसिकली जो तबक़त नासिरी था मिन्हाज सिराज का, राइट, और बरनी का तारीख़ फ़िरोज़ शाही था, उनको जो है समराइज़ किया तबकत फॉर्म में ही जैसे मिन्हाज सिराज ने करा था, ठीक है। और फिरोज शाह तुगलक और उनके बाद के जो सक्सेसर्स थे उनकी हिस्ट्री को बेसिकली जो है कवर करा यहाँ पे, ठीक है। तो इस तरह से फिफ्टीन सेंचुरी हिस्ट्रीज रही हैं। ये हमने पूरा भी पीरियड बाय पीरियड डिस्कस कर लिया है, ठीक है, Indo Persian historiography during Delhi Sultanate period, ठीक है। तो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, बेसिकली आपको नेम्स ही याद करने हैं, किसमें क्या है वो याद करना है, ठीक है। उसके लिए बेस्ट आइडिया है ये चार्ट क्रिएट करना, ठीक है। ये चार्ट क्रिएट कर लो और उसके बाद हर एक वर्क का आप इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स लिख लो, ठीक है, और उसको जो है चार पांच बार रिवाइज कर लो, एक बार आज कर लिया, कल कर लिया, ठीक है, उस तरह से रिपीटेड रिवीजन करो तो आपको माइंड में बिल्कुल सेट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसी के साथ हमारा ये टॉपिक ख़त्म हो गया Delhi Sultnate में हिस्टोरियोग्राफी का, ठीक है। Then second Medieval Historiography का भी सेकंड पार्ट नेक्स्ट वीडियो हम लेके आएंगे, उसमें will talk about Mughal period, उस टाइम पे किस तरह से हिस्टोरियोग्राफी रहा, ठीक है। तो चलिए अभी आज का यहीं एंड करते हैं। All the best for your preparation for your exams. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then bye bye guys.